पढ़ा हुआ याद नहीं रहता, एक बार नहीं बार बार पढ़ने के बाद भी याद नहीं रहता।
पढ़ा हुआ याद नहीं रहता, बार बार पढ़ने के बाद भी याद नहीं रहता।
क्या यह कोई बीमारी है या फिर ऐसे लोगों की दिमाग और याददाश्त कमजोर होते हैं?
क्या यह कोई बीमारी है या फिर ऐसे लोगों के दिमाग और याददाश्त कमजोर होते हैं?
अब सवाल यह है कि ये चाहे बीमारी हो या फिर कुछ और, इससे निकलने का रास्ता क्या है?
सवाल यह है कि ये चाहे बीमारी हो या फिर कुछ और, इससे निकलने का रास्ता क्या है?
तो फिर जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहे।
तो फिर जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहे।
ये जो लोग कहते हैं इसकी दिमाग और याददाश्त बहुत तेज है और उसकी दिमाग और याददाश्त बहुत कमजोर, तो एक बात अपने दिमाग में बैठा लो, दुनिया में हर इंसान का दिमाग बराबर का होता है।
ये जो लोग कहते हैं इसकी दिमाग और याददाश्त बहुत तेज है और उसकी दिमाग और याददाश्त बहुत कमजोर, तो एक बात अपने दिमाग में बैठा लो, दुनिया में हर इंसान का दिमाग बराबर का होता है, ना कोई दिमाग से तेज होता है और ना ही कोई दिमाग से कमजोर।
ना कोई दिमाग से तेज होता है और ना ही कोई दिमाग से कमजोर। ये बात अलग है कि हर इंसान एक ही काम में माहिर नहीं होता, लेकिन ये बात भी सच है कि हर इंसान में कुछ ना कुछ काबिलियत जरूर होता है।
ये बात अलग है कि हर इंसान एक ही काम में माहिर नहीं होता, लेकिन ये बात भी सच है कि हर इंसान में कुछ ना कुछ काबिलियत जरूर होता है।
और जो लोग ये सोचते हैं कि शायद मेरा दिमाग और याददाश्त ही कमजोर है जिसकी वजह से मेरा पढ़ा हुआ मुझे याद नहीं रहता, तो ऐसे लोगों से मेरा यह सवाल है, क्या तुझे किसी हीरो का डायलॉग एक बार सुनने के बाद याद नहीं रहता?
और जो लोग ये सोचते हैं कि शायद मेरा दिमाग और याददाश्त ही कमजोर है जिसकी वजह से मेरा पढ़ा हुआ मुझे याद नहीं रहता, तो ऐसे लोगों से मेरा ये सवाल है, क्या तुझे किसी हीरो का डायलॉग एक बार सुनने के बाद याद नहीं रहता?
क्या किसी फिल्म को एक बार देखने के बाद उसकी कहानी को भूल जाते हो?
क्या किसी फिल्म को एक बार देखने के बाद उसकी कहानी को भूल जाते हो?
आज तक तूने अपनी जिंदगी में जितने सारे फिल्म देखे हैं, क्या तुझे उन सब की कहानी याद नहीं?
आज तक तूने अपनी जिंदगी में जितने सारे फिल्म देखे हैं, क्या तुझे उन सब की कहानी याद नहीं?
जरा अपने दिल में हाथ रख के बोल, क्या कोई गाना सुनने के बाद उसके लिरिक्स तुझे याद नहीं रहते?
अपने दिल में हाथ रख के बोल, क्या कोई गाना सुनने के बाद उसके लिरिक्स याद नहीं रहते?
अगर तुझे हीरो के डायलॉग याद रहते हैं, फिल्म की कहानियों को नहीं भूलता, गानों के लिरिक्स, सुर, ताल सब कुछ याद रहता है, तो फिर तू किस वजह से ये बोलता है कि तेरा दिमाग और याददाश्त कमजोर है?
अगर तुझे हीरो के डायलॉग याद रहते हैं, फिल्म की कहानियों को नहीं भूलता, गानों के लिरिक्स, सुरताल सब कुछ याद रहता है, इस वजह से ये बोलता है कि तेरा दिमाग और याददाश्त कमजोर है।
तेरा ना तो दिमाग कमजोर है और ना ही याददाश्त।
तेरा ना तो दिमाग कमजोर है और ना ही याददाश्त।
अगर तेरे अंदर कुछ कमी है तो वो है तेरा कंसंट्रेशन पावर और फोकस करने की क्षमता।
अगर तेरे अंदर कुछ कमी है तो वो है तेरा कंसंट्रेशन पावर और फोकस करने की क्षमता।
तुझे हीरो के डायलॉग, फिल्म की कहानियां और गानों के लिरिक्स इसलिए याद रहता है क्योंकि जब तू किसी फिल्म को देखता है तो तेरा 100% कंसंट्रेशन और फोकस उसी फिल्म पे होता है।
तुझे हीरो के डायलॉग, फिल्म की कहानियां और गानों के लिरिक्स इसलिए याद रहता है क्योंकि जब तू किसी फिल्म को देखता है तो तेरा 100% कंसंट्रेशन और फोकस उसी फिल्म पे होता है।
और तुझे अपनी पढ़ाई इसलिए याद नहीं रहता क्योंकि जब तू पढ़ाई करता है तो तेरा आधा कंसंट्रेशन और फोकस अगर पढ़ाई पे होता है तो आधा किसी और काम में बिजी रहता है और तेरा पूरा फोकस पढ़ाई पे नहीं हो पाता।
और तुझे अपनी पढ़ाई इसलिए याद नहीं रहता क्योंकि जब तू पढ़ाई करता है तो तेरा आधा कंसंट्रेशन और फोकस अगर पढ़ाई पे होता है तो आधा किसी और काम में बिजी रहता है और तेरा पूरा फोकस पढ़ाई पे नहीं हो पाता।
इसीलिए तुझे अपना कंसंट्रेशन पावर और फोकस करने की क्षमता को बढ़ाना होगा।
इसीलिए तुझे अपना कंसंट्रेशन पावर और फोकस करने की क्षमता को बढ़ाना होगा।
और जब तू 100% कंसंट्रेशन और फोकस के साथ अपनी पढ़ाई करेगा तब तुझे समझ में भी आएगा और याद भी रहेगा।
और जब तू 100% कंसंट्रेशन और फोकस के साथ अपनी पढ़ाई करेगा तुझे समझ में भी आएगा और याद भी रहेगा।
अब तुझे अच्छे से ये मालूम हो गया होगा कि आखिर तुझे अपने आप में क्या डेवलप करना है।
अब तुझे अच्छे से ये मालूम हो गया होगा आखिर तुझे अपने आप में क्या डेवलप करना है।
हमारे आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
हमारे आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय।